जेन फ्रेंड्स एक बार फिर से दोस्तों 36 गड़ में एक निवे वेकेंसी निकली सांथ यह जो कि आपके 36 गड़ हाई कोट असिस्टेन पोस्ट पर निकली यहां पे ठीक है फ्रेंड्स तो आई इसके बारे आप डीटेल के सांथ जानते हैं एक बार फिर से दोस्तों 36 गड़ केंडीडेट्स के लिए बहुत यह सुनारा मौकर यहां पे यहां पे ठीक है जो कि आपके हाई कोट बिलासपूर से निकलीसा तो यहां फ्रेंड्स यह वेकेंसी दरशल 36 गड़ बिलासपूर जीले से यहां पे निकली है हाई कोड असिस्ट उसे आन तक जरूर देखे के यहां पर ठीक है फ्रेंट से हाँ पर तो आई यह बीना देरी के शुरू करते हैं यहां पर आप यहां पर देख सकते हैं साथ यहां पर तिसगर हाई कोड असिस्टेंग रिकूट में 2023 यहां पर एक्जाम कर नाम है दोस्तों असिस्टेंग रेट 3 का जो है यह इस्टार्टिंग डेट की बात करें साथ ही इस्टार्टिंग डेट जो रहने वाली आपका पांच चक्टूबर 2023 से फार्म अपला ही होने वाले हैं ठी लास्ट डेट के बारे बात करें साथ है तो 31 अक्टूबर इसका जो है और लास्ट डेट रहने वाल है तो ध्यांस यहां इस वीडियो को देखे गए आप साथ हो मैं आपको इस वीडियो में डीटेल्स से एक टूजेट आपको क्वालिफिकेशन भी बताऊंगा इसमें नो डाउट ओके एज लिमिट की बात करें साथ है तो एज लिमिट जो है आपका मिनिमाम आपका 21 वर्स होना चाहिए और अधिक साधिक आपका 30 वर्स होना चाहिए ठीक है जो आपका एज काउंट की जाएग दो दोस्तों यहां पर वो डेट है आपका एक जनवरी दोह के लिए दोस्तों छुट दी जाएगी है अन्ली चाहिए एक कर साथ है टो टंविब हैं 143 पोश्ट फोश्टMi पोश्ट है ठीक है हहां पर अब बात करें दोस्तों के टीडिश सी देटल्स की ओक कि यहां देख से तो तो जर्णल के लिए 72 पोस्ट यहां पे दिया है जर्णल वालों के लिए ओके और 20 वालों को लिए 20 पोस्ट, SC Candidates वालों के 21 पोस्ट, 23 यहां पे आफटर देट उसके बाद दोस्तों यहां पे देखते हैं, SC Candidates के लिए 28 पोस्ट दी गई है जो की अच्छी खाल सी पोस्ट है आपके 36 गड़ के अंडर में, अब बात करते हैं, Education, Qualification तो आपको graduation पास होना चाहिए दोस्तों, किसी भी stream से दोस्तों, किसी भी subject से हैं लेकिन साथ साथ आपको एक साल का diploma होना चाहिए दोस्तों, कम्प्यूटर में चाहिए हो, ITI से ही हो, इसके लिए लिजबर रहगा साथ ही हो, ओके आप किसी भी university से दोस्तों, आप का हो, diploma होना चाहिए, यहाँ पे, ठीक है, साथ आपका, with one year का diploma होना चाहिए, इन कम्प्यूटर में, ओके दोस्तों, from ITI, will be eligible for this post, not out इसके लिए, अब बात करते हो, साथ ही हम, how to apply, तो apply कैसे करना साथ हो, जो हमारे दो पुराने जो subscriber दोस दोस्तों, जैसे का हमने बता दिया दोस्तों कि displacement जाना है, हम आपको direct link दे देंगे, उससे आपको, वहाँ पे आप खुदी apply कर सकते हैं, no doubt, तो इसका selection mode जो रहने वाल दोस्तों, all रहने वाल है, इसको आप खुद भी वर सकते हैं, या किसी CSE center में जाकर भी, इसको fill up करव आ सकते हैं, no doubt, इसके लिए, अब बात के mode of selection का सांथियों आप एठी है, तो phase 1 में आपका होगा दोस्तों, आप टू फेस में होगा है, जो कि आपका phase 1 में आपका return exam होगा, after that या फेस 2 में आपका skill test ली जाएगी, जो कि सांथियों, ये रही दोस्तों, 36 गड़ high court assistant की पू पूछे जाएंगे सांथियों, कौन सा skill test ली जाएगी, इसके बारे में, साथ साथ मैं आपको बता होगा है, इसके salary package कितनी रहेगी, दीगा फ्रेंट्स, तो बढ़े हैं दोस्तों, हमारे ARD1 class के साथ, तब तक मिलते हैं जाहिन, वान्दे मात्रम